सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और हमारे नए वीडियो के लिए नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाइए सबसे पहले।
हेलो गाइस, मैं हूं नरेश और आप देख रहे हैं Medihindi। तो आजकल आमतौर पर यह देखा जा रहा है कि पिंपल्स और dark spot का बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ता जा रहा है, चाहे वह लड़कियों में हो या लड़कों में हो, यह प्रॉब्लम्स बहुत तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। और इसके लिए मार्केट में बहुत सारे ट्यूब, कैप्सूल, टेबलेट, सिरप ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट उपलब्ध है आपके लिए, लेकिन आपको उसका सही से रिजल्ट नहीं मिल पाता। तो ऐसे में मैं आपके लिए एक ऐसा ट्यूब लाया हूँ, क्रीम जेल लाया हूँ, जो कि पिंपल्स और डार्क डार्क स्पॉट्स के लिए काफ़ी बेहतर है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं तो अंत तक यह वीडियो देखते रहिए। मैं उसमें इस वीडियो में आपको बताऊंगा इसके फ़ायदे, इसके साइड इफ़ेक्ट और इसके प्राइस के बारे में। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं medicine से जुड़ी जानकारी आपके लिए लाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, ये वीडियो है उनके लिए जिन्होंने पिंपल्स के लिए बहुत सारे क्रीम जो है यूज कर लिए हैं, लेकिन उसका सही से रिजल्ट उनको नहीं मिल पाया है। जी हाँ दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा Clinsol Plus Gel के बारे में, जिसमें जिसके उपयोग से आपके skin पे पिंपल्स और जो dark spot का जो प्रॉब्लम्स है वो दूर हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, इसमें मिला है क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट, जो कि पिंपल्स को अंदर जाकर बाहर निकाल देता है और दोबारा skin पे पिंपल्स को नहीं आने देता। साथ ही इसका मिला है दोस्तों इसोट्रेटिनोइन जेल, जो कि skin के dark spot को बहुत तेज़ी से साफ करता है और चेहरे को गोरा करता है। साथ ही डार्क जो स्पॉट्स है उसे दोबारा skin में नहीं आने देता और गोरा बना देता है skin को, और skin में एक नई चमक सी आ जाती है और आप खूबसूरत दिखने लग जाते हैं। तो दोस्तों, ये तो हो गया इसका कंटेंट्स। आइए जान लेते हैं अब इसे हम उपयोग कैसे करेंगे। तो दोस्तों, इसे सुबह शाम आप हल्के हाथों से अपने skin पे लगाना है और छोड़ देना है, और इसे आप दिनचर्या में रोज़ यूज कर सकते हैं। एक आम फेयरनेस क्रीम की तरह आप इसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो हो गया इसके लगाने का तरीका। अब जान लेते हैं दोस्तों इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट।
तो दोस्तों अभी तक तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट सामने नहीं आया है और इसके साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, तो आप इसे बिंदास लगा सकते हैं, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो दोस्तों ये तो हो गया इसका साइड इफ़ेक्ट। अब जान लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो दोस्तों यह ट्यूब जो है पंद्रह ग्राम का है, जो कि आपको एटी फाइव रुपीज़ में मिल जाएगा मेडिकल स्टोर में, यानी कि पचासी रुपये में आपको यह मार्केट में मिल जाएगा। तो दोस्तों यह क्रीम काफ़ी अच्छा है, इसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा है। आप एक बार ज़रूर इसे यूज करके ज़रूर देखिए। इसका रिजल्ट जो है आपको एक से दो वीक में आपको पता चल जाएगा और इसके फ़ायदे आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। और कुछ पूछना चाहते हैं, जानकारी लेना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें वीडियो को। और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों टेक care, अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद।